हमारी सोसाइटी में आम तोर पर मेल्स को हमीशा एलफा और बीटा के रूप में केटेगराइज किया जाता है लेकिन एक केटेगरी है जिसमें ना तो एलफा की क्वालिटी होती है और ना ही बीटा की क्वालिटी होती है और हम उसको सिग्मा मेल कहते हैं सिग्मा मेल एक ग्रीक वर्ड है जिसका मीनिंग है Alone and outsider सिग्मा मेल नॉर्मली मेल टाइप के काफी अलग होते हैं उन्हें किसी भी विक्ति की राय की कोई भी परवान नहीं होती वे सिर्फ अपने चॉइस की चीजे ही करते हैं उन्हें regular social trends और किसी भी विनको follow करना पसंद नहीं होता उन्हें दूसरों से मदद मांगनी अच्छी नहीं लगती बल्कि वो दूसरों की help करना ज्यादा पसंद करते हैं वे अपने ही विन्स पर अपनी life को जीते हैं और self employed होते हैं और हमेशा ग्यान और अनभव के मुले को पसंद करते हैं ना कि materialistic चीजों को वे हमेशा लोगों को change नहीं करते हैं बल्कि उन से लोग attract होते हैं और इसी तरह से आज हम आपको sigma well की qualities के बारे में बताने वाले हैं इनको अकेले रहना बहुत पसंद होता है पर दूसरों की value को यह समझते हैं और ज़्यादत टाइम खुद के साथ बिताते हैं अकेले रहने के बावजूर यह दूसरों की value को समझते हैं कि इन्हें पता होता है कि अकेले सब कुछ नहीं किया जा सकता इसलिए सिग्मा मेल से relationship बनाना बहुत ही difficult होता है पर नामुकिन नहीं होता यह alpha male की एक बहुत ही तंगड़ी quality होती है साथ ही साथ दूसरों को अपनी positivity और leaders mindset से lead करते हैं यह दूसरों पर यकीन करते हैं और उनको समझाते हैं और लोगों के साथ मिलकर solution निकालने पर यकीन रखते हैं नमबर 3 highly adaptive situations alpha male कुछ ही situation में अपनी leadership quality दिखा पाता है पर sigma male हर वक्त leader बनने की ख्वाईश को अपने सर पर लिये गूंता है वे सही समय देखकर सही काम करता है उसे जो भी काम दिया जाता है वे उसको पूरी शिदत और पूरी excellence के साथ complete करता है और इसी वज़े से वे बहुत ज़्यादा flexible और ज़्यादा successful भी होता है बिकास वे हर position को और हर काम को enjoy करता है नमबर 4 two gentlemen sigma male हमेशा आपको एक नज़र से देखते हैं और लोगों के बीच में कोई difference नहीं करते हैं बन्दा चाहे अमीर हो या गरीब, celebrity हो या common वह उनको एक ही नज़र से देखते हैं और एक ही तरीके से treat करते हैं नमबर 5 creative sigma males बहुत ही ज़्यादा creative और innovative होते हैं ये बहुत ही high problem solving skills रखते हैं और बहुत ही ज़्यादा knowledgeable होते हैं इनके अंदर बहुत सारी intimate powers भी होती हैं और ये बहुत ज़्यादा disciplined और dedicated होते हैं नमबर 6 reserve and introvert sigma males बहुत ही ज़्यादा शान्त होते हैं वो अपनी feelings हर किसी के साथ share नहीं करते हैं वो जो सोचते हैं वो खुद में ही रखते हैं और उनको ही बताते हैं जिनको अपने दिल के करीम मानते हैं वे हमेशा अपने आपको चुप रखते हैं क्योंकि वे अपनी energy फालतों चीज़ों पर dump नहीं करते हैं वे ऐसी चीजों में involved नहीं होते हैं उनका टाइम और अनेर्जी वेस्ट हो नमबर सेबन रिस्क टेकर जो किम उठाई भी ना कुछ हासिल भी नहीं होता बड़े सबने देखने वाले लोग हमेशा रिस्क उठाते ही हैं सिग्मा में रिस्क टेकर होते हैं उनको पता होता है कि लाइफ में सक्सेस्क होने के लिए रिस्क लेना तो जरूर पड़ेगा और वे अपने ही प्लैन करके कैलकुलेटिट रिस्क लेते हैं वे अपनी लाइफ को बैलन्स करना जानते हैं इसलिए वे एक एफेक्टिव लीडर होते हैं नमबर 8 इसलिए हमेशन लोगों के साथ एमोशनली जुड़ते हैं जो उनके लायत होते हैं सिग्मा मेल्स सिर्फ खुद को फोकस करते हैं वे अलफा मेल की तरह दूसरों की लाइफ में जादा इंटरस्ट नहीं लेते वे खुद को अच्छे से जानते हैं अपनी स्ट्रेंट और वीकनेस को समझते हैं और बीना टाइम वेस्ट किये खुद को बेटर बनाने में लग जाते हैं और वे ड्रामा और शोर चराबे से बहुत साथा दूर रहते हैं नमबर टेन सिग्मा मेल्स एक सेल्फ इनिशेटिव के तौर पर होते हैं आपको हर कंपनी की इग्जेक्यूटिव और मैनेजमेंट लेवल में देखने को मिलेंगे क्योंकि सिग्मा मेल्स के अंदर जो स्किल सेट होते हैं वो बहुत ही मिच्चौर होते हैं और वो खुद को समझते के साथ मर्टी टेलेंटेड भी होते हैं और अपनी qualities का best use करते हैं इसलिए मैं guarantee से कह सकती हूँ कि अगर आपके अंदर ही qualities हैं तो आपको अपनी life में successful होने से कोई भी नहीं रोब सकता तो अगर आप भी ऐसे ही किसी person को जानते हैं जिसके अंदर ये सारी qualities हो तो आप ये वीडियो उन तक ज़रूर शेयर करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सस्क्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत दो मिलते हैं ऐसी की interesting वीडियो के साथ जल दीए